कि आप भी लोगों के बीच में आकर्षण का केंद्र बने, सभी लोग आपकी तरफ आकर्षित हों, आपसे प्रभावित हों, आपके अंदर वो आकर्षण क्षमता पैदा हो। ज़रूरी नहीं है कि आप गोरे होंगे तभी आपके अंदर आकर्षण क्षमता हुई, सांवले होंगे, व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा होगा तब भी लोग आपकी बातों से आकर्षित होंगे, आपसे बात करना चाहेंगे, आपसे मिलना चाहेंगे। तो ऐसा अगर आप व्यक्तित्व अपना बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक पूरा ज़रूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त archana gupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अपने परिवार के साथ सुखी, स्वस्थ और संपन्न होंगे। हाजिर हूँ अमृत की बूंद और jadui akshar लेकर। इसके साथ ही आपको राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय दूंगी। जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए शुभ अंक लेकर आई हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल से नए जुड़े हैं या अब तक आपने इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑल पर कर लें, जिससे मेरे प्रतिदिन के वीडियो आपको मिलते रहें, आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। और मैं आपको ऐसी जानकारियाँ देती हूँ जो आपके जीवन में आपके भाग्य को सुधारने का कार्य करती हैं और जिसमें ना आपका कोई धन खर्च होता है। तो इतनी सरल सरल जानकारियाँ हैं जिन्हें पाकर आप अपने जीवन में बहुत कुछ बेहतर कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, मैं जो आपको प्रतिदिन अमृत की बूंद और jadui akshar देती हूँ, नौ ग्रहों पर आधारित है। प्रतिदिन की ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार किया जाता है। आपकी कोई भी राशि हो, आपके जन्मांग में ग्रहों की कोई भी अवस्था रही हो, आप भारत में, आप विश्व में, आप किसी भी देश में रहते हो, आप किसी भी धर्म से बिलोंग करती हो, ये दस वर्ष के बच्चे से लेकर नब्बे वर्ष तक के बुजुर्ग, यानी बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी और प्रभावी हैं। प्रतिदिन के प्रयोगों के द्वारा आपके जन्मांग के उन नौ के नौ ग्रहों को संतुलित और व्यवस्थित करने का कार्य किया जाता है। जब आप इनको नियमित करते जाते हैं तो आपके जन्मांग के वो नौ के नौ ग्रह संतुलित और व्यवस्थित होने लगते हैं। साथ में आपको आपके भाग्य का सपोर्ट मिलने लगता है, आपका मन प्रसन्न रहने लगता है, आपका चंद्रमा बली होने लगता है, सोच पॉजिटिव हो जाती है, ऑरा क्लीन हो जाती है। इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाती है, तो आप जल्दी से किसी भी बीमारी की चपेट में नहीं आते हैं। ग्रहों का सपोर्ट मिलने से, आपका मन प्रसन्न रहने से, आपकी सोच पॉजिटिव हो जाने से आपको अपने हर समस्या से निकलने के लिए बहुत सारे बेहतर विकल्प मिलने लगते हैं और आप कब इन समस्याओं से बाहर निकल जाते हैं, आप स्वयं हतप्रभ रह जाते हैं। इसलिए आप स्वयं करें इन प्रयोगों को, परिवार के सभी सदस्यों को कराएं, तब इनका बेहतर रिजल्ट आपको जल्दी मिलता है।
24 फरवरी 2021, दिन बुधवार। आज का राहु काल है बारह बजकर तीस मिनट से एक बजकर छप्पन मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ और नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। आज अभिजीत मुहूर्त का कोई समय नहीं है। दोस्तों, आज की अमृत की बूंद में आपको एक गिलास दूध में एक हरी इलायची कूट कर यानी पाउडर बनाकर आप उसको डाल लीजिए और उसका आप सेवन कीजिए। प्रयोग पूरा हुआ। आज का jadui akshar है कमल वाला का। इस का शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर रेड कलर के पेन से कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। 24 घंटे तक इसे लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप उसको फिर से लिख सकते हैं। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं तो छोटी सी सफ़ेद कागज़ की चिट लीजिए, फोल्ड करके इस पर आप शब्द लिखिए रेड कलर के पेन से, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखिए, 24 घंटे तक साथ रखिए। दूसरे दिन फाड़ कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन इसका का ही होना चाहिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें लाइक करना ना भूलें। साथ में ही इन्हें अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड सर्कल में, सोशल मीडिया के अकाउंट पर शेयर कर दीजिए। कमेंट में जय माता दी, राधे राधे अवश्य लिखें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं आपको अच्छे से अच्छे और आपको उपाय दे सकूं आपकी समस्याओं के निदान के लिए। आप मुझसे किसी ज्योतिषी समस्या का समाधान चाहते हैं, जो जिस समस्या का समाधान सभी लोग जानना चाहते हो, तो आप मुझे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, मैं उसके ऊपर आपको वीडियो बनाकर अवश्य दूंगी। आप मुझसे अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five one zero. इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं। अब दोस्तों, जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनका ये वर्ष शुभ हो, ऐसी ईश्वर से मेरी कामना है। वो सभी बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग जिनका की बर्थडे है, वो पति पत्नी जिनकी की मैरिज एनिवर्सरी है, किसी भी वर्ष में 24 फरवरी उनकी बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है, वो इस प्रयोग को करेंगे। एक वाइट कलर के पेपर पर रेड कलर के पेन से 6 नंबर लिखेंगे, यानी 6 का अंक लिखेंगे और फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखेंगे। बच्चे अपनी स्कूल के बैग में रखेंगे। ये अंक उनको वर्ष भर शुभता प्रदान करता रहेगा। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि हम लोगों के बीच में आकर्षण का केंद्र बने, हमारे चेहरे पर वो तेज हो, हम बात करें तो लोग सामने वाला हमसे प्रभावित हो। तो मैं आज आपको ऐसा एक दिव्य मंत्र देने वाली हूँ। क्यों? क्योंकि सभी चाहते हैं कि सामने वाला व्यक्ति हमसे प्रभावित हो, हमारी बात सुने, हमें देखे और उसका भी मन करे हमसे बात करने का। तो ऐसी आकर्षण क्षमता पैदा करने के लिए आपको एक मंत्र का जाप करना होगा। मैं आपको जाप की विधि बता रही हूँ। इस मंत्र का अगर आप प्रयोग करते हैं, धीरे-धीरे आपके अंदर वो आकर्षण अपने स्वतः ही पैदा होना शुरू हो जाता है। बहुत ही सरल विधि है जिसे आसानी से कोई भी, चाहे वो महिला हो, पुरुष हो, लड़की, लड़के, कोई भी इस मंत्र का आसानी से जाप कर सकता है। इसमें कोई पूजा विधि नहीं करनी है आपको, इसमें किसी भी तरीके की विधियों की आवश्यकता नहीं है। इस मंत्र को आप नोट कर लीजिए। ओम वश्यमुखी राज वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। ये केवल इतना ही मंत्र है, छोटा सा। इस मंत्र को आप शुरू के तीन दिन, आप अगर बुधवार को शुरू करते हैं तो बुधवार, शुक्रवार और शनिवार, तीन दिन आप लगातार इसका जाप कीजिए। एक एक माला, इस मंत्र का आपको एक एक माला जाप करना है। ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। तीन माला, तीन दिन लगातार आपको एक एक माला आप जाप कर लीजिए और उसके बाद जाप करने के बाद आप अपना चेहरा धो लीजिए। उसके बाद तीन दिन के बाद आप जब भी अपना चेहरा धोएं तब इस मंत्र को तीन बार, सात बार, नौ बार, ग्यारह बार, जितनी आपकी इच्छा हो उतनी बार आप दिन में दो बार चेहरा धोएं, एक बार धोएं, जितनी बार भी आप चेहरा धो रहे हैं उस समय इस मंत्र को चैंट कर लीजिए और अपना चेहरा धो लीजिए। इस मंत्र का प्रभाव आप स्वयं से महसूस करने लगेंगे, लोग आपसे आकर्षित होने लगे हैं। ये मंत्र बहुत ही सरल है। तीन दिन लगातार आपको जाप करना है, चाहे तो सोमवार, मंगल, बुधवार कर लीजिए, चाहे बुधवार, शुक्र, बुधवार, बृहस्पतिवार और शुक्रवार, तीन दिन लगातार कर लीजिए। इस तरह से आप इसको शुरू करके, इसके लिए आपको घी के दीपक जलाने की भी आवश्यकता नहीं, कहीं भी शुद्ध स्थान पर बैठकर आप इसकी माला कर सकते हैं, जाप कर सकते हैं। उसके बाद आप चेहरा धोते समय इस मंत्र का आप जाप कीजिए। आप जितना चाहे उतना जप सकते हैं, तीन बार, सात बार, ग्यारह बार। आप ये मतलब अपने जीवन में नियम बना लीजिए। आप जब भी चेहरा धोएंगे, वो एक बार धो रहे हैं, दो बार धो रहे हैं, इस मंत्र का आप चैंट कीजिए। धीरे धीरे अं-, आपके अंदर वो आकर्षण क्षमता पैदा होने लगेगी, लोग आपसे प्रभावित होने लगेंगे, आपकी बात आदमी ध्यान से सुनेगा। क्योंकि हमें अपने जीवन में हम चाहते हैं कि लोग हमें हमसे आकर्षित हों। तो इस मंत्र का आप ज़रूर प्रयोग करें, बहुत ही सरल प्रयोग है और आसानी से आपको कर भी पाएंगे। अगर आपको ये मंत्र समझने में कोई दिक्कत आ रही है या आगे भी कोई समस्या आ रही है तो आप मुझे मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे समाधान जान सकते हैं। धन्यवाद। मैं कल फिर मिलूंगी अपने अमृत की बूंद और jadui akshar के साथ।